नमस्कार मैंने मिश भनसाली और आप देख रहे हैं टेरेंटेर इंडिया न्यूस वो कहते हैं ना कि जब कुछ भी काम नहीं आता तब क्या काम आता है तब व्यक्ति धर्म की मजभब की आड़ लेने लगता है लेकिन शायद वो ये भूल जाता है कि अगर आप सच के साथ न नहीं होगा ना कोई दर्म ना कोई मजभब आप कुस समय के लिए सबकी सेमपैथी तो ले सकते हो लेकिन सेमपैथी देने वाले भी ये जानते हैं कि सच क्या है और जूट क्या है ये सारी बात हम आपको बता इसलिए रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान के वजीर आजब याना कि प्रदान मंतरी इमरान खान अब जब सभी मंचों पर अपना जूट सच साबित करने में विफल हो गए तो वो धर्म और मजभब की बाते करने लगे हैं और ये बताने लगे हैं कि दुनिया के सारे मुलकों के मुसल्मान उनके साथ हैं और भारत का मुसल्मान भी उनके साथ हैं पाकिस्तान के साथ हैं ये देखिए हम अपनी मुसल्मान दुनिया में सारी जितने भी अभी भी मैं बता चुका हूँ हेड्स अफ स्टेट्स को जितने से भी बात हुई है आगे भी बताओंगा मैं थोड़ा सा अपने अख़बारों में पढ़ता हूँ कि लोग मायूस हो जाते हैं जित देखें दुनिया मुसल्मान मुल्क कुछ नहीं कर रहे बिल्कुल आपको मायूस होने की जरूरत नहीं है अगर कई मुसल्मान हुकुमतें इस वक्त मुझबूरी की वज़ा से तजारत की वज़ा से अगर अभी नहीं भी हैं आज अगर नहीं भी हैं आगे हमारे साथ आ जाएंगी मुझे बड़ी अची तरह याद है जब बोस्निया के अंदर मुसल्मानों का कतले आम हुआ तो शुरू में कोई भी उनके साथ नहीं था डरते थे बात करते हुए कि जी हमें कोई बन्याद परस्त ना क्या दे हमें इंतिहा पसंद ना क्या दे कोई मुसल्मान उनके साथ नहीं था लेकिन आइस्ता आइस्ता जैसी मीडिया ने बॉस्टिया में जो कतले आम हुई उसको उठाता गया तो मुझबूरी बन गई हकुमतों की और ये भी मैं आज आपको कह रहा हूं कि इंशालला मैं जुम्हदारी लेता हूं मैं इसको उठाऊंगा तो अब इस मामले में थोड़ा सा ये भी देख लीजिए इमरान खान साहब कि भारत का मुसल्मान आपकी बातों से कितना वास्ता रखता है ये विडियो देखिए हम पाकिस्ताइन के वजिरियाजम से कहना चाहेंगे कि आप टीवी के कैमरे के सामें बैट कर जो पैगाम आप हिंदुस्ताइन को देना चाहते हो मत दीजिए आपने शुरुआद की है ये पहला हमला नहीं है पठान कोट भी हुआ पूरी भी हुआ अब पुलवामा हुआ है और हम इंदुस्ताइन की तरफ से पाकिस्ताइन के वजिर आजम को बताना चाहते है कि अब आप अपने चेहरे से ये मासूमियत का निखाब निकाल कर फैक दीजिए लेकिन हम आपको ये बता दे कि जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाने पर बोखलाय हुए पाकिस्तान के हालत ये हो चुकी है कि पियोके में रहने वाले मुसलिम भाई भी पाकिस्तान के खिलाफ हो चुके हैं और आंदोलन करने लगें सडकों पर आ रहें पाकिस्तान की दमनकारी नीतियों के खिलाफ ये देखिए झाले मुसलिम पाकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान के खिलाफ हो चुके हैं तो अब जितनी जल्दी हो सके पाकिस्तान को ये समझ लेना चाहिए कि जिहाद और धर्म के नाम पर वो महज उन लोगों के जरिये राजनीती कर रहा है जिने जीने का हक है आज के दौर में और उन तमाम सुविधाओं के साथ जीने का हक है जो दुनिया के बाकी लोग जिसमें जी रहे हैं ये पाकिस्तान के लिए उतना ही अच्छा होगा तो प्लीज लाइक करें सस्क्राइब करें और शेयर करें